नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका फार्मा रोक्स की यूटूब एजुकेस्टन चनल में आज की उड़ी लेक्चर में हम डीटेल में स्टेडी करेंगे दात उरुग के बारे में दात उरुग यानि कि ऐसे बीमर के जिसके अंदर बिना किसी सेक्शिल एक्टिविटी के भी सीमें जेवो लिकेज होने लगता है जिसके अलग-अलग नाम है जैसे कि हम उसको धात रुग भी कहते हैं दूसरा नाम देखे तो स्पर्मिटोरिया उसको कहा ज़ता है फिर उसको सीमें लिकेज भी कहा ज़ता है कि बीना किसी एक्टिविटी के भी सीमें जो आपका लीक होने लगता है जरियन की बीमारे या पिर जीर्यान या धाद भी उसको कहा ज़ता है तो यह प्रॉब्लेम को सौल कैसे किया जा सकता है और वो होता क्यों है सिम्टोम्स होगे रहा क्या है और कैसे इलाज किया जा सकते है तो डिटेल में सिखते हैं आज के उडियो लेक्चर में और जानते हैं दातू रोक के बा आपको description box में मिल जाएगी तो अब आते हैं topic पे और समझते हैं दातू रोक के बार में तो दातू रहे के ऐसे medical condition से कि जिसके अंदर पूरुस हो के अंदर semen जो हो leakage होता है कि बीना किसे actual activity किये भी semen जो हो leak होता है automatically वो discharge हो जाता है और जिसको हम अलग-अलग नाम से जानते हैं जैसे कि दात रोक का जाता है medical terms में उसको spermatoria का जाता है simple language में समझे तो semen leakage भी हम उसको समझ सकते हैं या फिर gerian की बीमारी भी उसको का जाता है या फिर gerian या फिर दात रोक भी का जाता है तो यह होने के कुछ सिमेन प्रोडक्शन होता रहता है स्पॉम प्रोडक्शन होता है पर क्या होता कि जब यह स्पॉम आपके सरीर में से बाहर निकल नहीं निकलते तो वो खुझ से अपने बाहर निकलने का रास्ता जो हो निकलते है तो उसके करण भी एक problem होती है second absence है कोई भी sexual activity आपके life पे नहीं हो रही तो भी यह problem हो सकता है फिर sexual content आप देखते रहते हैं और काफी ज़्यादा समय उसके पिछे आप spend करते हो मानो आप addictive हो गए है उस type के content देखने का तो भी आपको यह problem जो हो सकता है फिर weakness हो गई है आपके जो penalty issues के अंदर जो muscles होते हैं पैनिस के अंदर वहाँ पे weakness आ गई है कमजोरी आ गई है तो भी यह problem हो सकता है फिर जो prostate gland आती है वहाँ पे सुजन हो गई है वहाँ पे inflammation है stress है आपके life में या फिर आप excessive masturbation करते हैं जबके आप बहुत ज़्यादा हस्त में तुन करते हैं तो भी यह problem हो सकता है पिकरज उसके करण आपके जो muscles होते हैं पैनिस के वह काफी ज़्यादा weak हो गए है या फिर वो area में कोई से injury होए उसके करण muscles भी गोए तो भी यह problem जो हो सकता है तो यह problem कितने दिनों में ठीक हो सकता है तो जब treatment अच्छे से मिल जाते है किसे patient को तो 10 दिन से लेकर एक मेने के अंदर भी यह problem जो हो आसानी से ठीक हो जाता है तो यहाप यह आप देख सकते हैं कि जो prostate gland आती है हमारे bladder के पास तो वहाँ पे समझो कि सूजन आई है तो उसके करण भी semen leakage का problem हो सकता है उसके अलावा आप देखो तो बहुत सारे stress है आपकी life के अंदर तो stressful life में भी यह problem जो हो सकती है तो stress भी affect करता है आपको दात रोक के लिए उसके symptoms देखते हैं तो जब भी आप urine पास करने जाते हैं तो भी urine के साथ semen जो वह leakage होता है उसके करण आप ऐसा भी देखते हैं कि urine जो वह white color का आ रहा है या फिर काफी thick urine आ रहा है या फिर ऐसा आपको लगता है कि जैसे urine में pass आ रहा है ऐसा आपको फिलोता है फिर जब भी आप stool पास करते हैं टोईलेट में जाते हैं तो उस दोरान pressure के कारण भी semen जो है वह leakage होने लगता है फिर आपको ठंड लगती है एस वेलेस रात को जो है वह पसीना होता है आपको फिर दूसरी कुछ symptoms देखे तो mild weakness आ जाते हैं थोड़ी बहुत कमजोर ही आ जाते हैं आपके सेरीर के अंदर पेन होता है testicles के अंदर जो अंड कोस होते हैं वहाँ पे आपको दर्द होता है और आपकी भूख जो है वो कम हो जाती है तो यह सभी symptoms जो है वो देखने को मिलते हैं दात रोक के अंदर तो उसके complications क्या हो सकते हैं अगर कोई यह problem को serious नहीं लेता और treatment नहीं करवाता अच्छे से तो कुछ complications हो सकते हैं आगे जाके तो 5 major complications से तो पहला problem हो सकता है कि sperm count जो हो लो हो सकते हैं उसके गरन दूसरा जो है वो erectile dysfunction का problem हो सकता है premature ejaculation हो सकता है semen की जो viscocity होती है वो काम हो सकते हैं लेकि वीरिया जो है वो काफी पतला हो सकता है आपका और आपकी sexual health के उपर भी उसके करण असर होती है तो treatment के हम अलग-अलग options देख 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 तो पहला option बनता है यहाँ पर yoga या फिर meditation करेता है lifestyle modification करनी पड़ती है कि आप जिस तरह से lifestyle जी रहे है उसके करण समझों के problem हो रहा है तो उसको आपको अच्छे से change करना होता है आयरुविदिक medications, homeopathy, unani और अलग-अलग supplements के यहाँ पर options बनते हैं तो शुरुआत करते हैं योगा से तो अलग-अलग आप योग कर सकते हैं जैसे कि प्राणायम आप कर सकते हैं फिर अनुलोम, विलोम भी आप कर सकते हैं बहुत सरे videos इंटरनेट पर available हैं तो वो आप देखकर या फिर आप अच्छे से योग असिस्टन को consult कर सकते हैं फिर योग में दूसरे options बनते हैं जैसे कि याप याप देख सकते हैं कंधर आसन का एक option बनता है उसके अलावा सर्वांग आसन का एक option बनता है यो आप यहाप देख रहे है images के अंदर फिर तीसरा एक आसन यहाप याप देख सकते हैं बुजंगर आसन भी आप यहाँ पर कर सकते हैं फिर गोमुक्स आसन का भी यहाँ पर एक option बनते हैं यह अलग-अलग आसन के option बनते हैं यहाँ पर treatment के लिए फिर आगे जो बात आते हैं meditation के तो अच्छे से आपको meditation करना चाहिए कि अगर आपको इस तरह से कोई खायाल आते है या फिर problem हो रहा है काफी ज़्यादा आपको disturbance हो रहा है या फिर उसके करन आपको life में distract जैसा हो रहा है तो meditation से भी आपको काफी ज़्यादा फाइदा हो सकता है अब बात आती है lifestyle modification की तो कुछ lifestyle भी इसके उपर असर करती है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते है कि पहले तो नींद के अटलिस्ट 8 गंदे की नींद जो है वो patient को लेनी चाहिए पर वो नहीं ले पाता तो उसको अच्छे से नींद पूरी करनी चाहिए पहले कि अटलिस्ट 8 गंटे आप सोते है फिर आपको healthy diet लेना चाहिए प्रॉपर मातरा में आपको पानी जो है वो पीना चाहिए फिर अगर आप समझे कि smoking करते तो उसको बंद कर देना चाहिए फिर समझे कि आप सराब वगेरा भी पीते हैं तो उसको भी बंद कर देना चाहिए जंक फुड वगेरा लेते हैं, फास्ट फुड वगेरा बहुत ज्यादा ले रहे हैं तो उसको काम कर दिना चाहिए और अच्छे से healthy exercise करने चाहिए healthy खाना खाना चाहिए, आपका weight जो अच्छे से आपको manage करके रखना चाहिए तो lifestyle modification से भी काफी फाइदा होता है फिर lifestyle change में एक और option आपको मिलता है कि आप जो है अच्छी किताबे बढ़ सकते हैं जो हमारे अलग-अलग पवित्र ग्रंत होते है, holy books होती है वो आपको बढ़ना चाहिए, तो उससे भी आपका mind है वो काफी अच्छा रहता है और इस तरह के problems जो हो बहुत कम होते हैं फिर 10x for का यहाँ पर option रहता है, अब दवा यूगी बात करते हैं तो patient जो हो 10x for कटके जो tablet आती है मल्या की, वो ले सकता है कि दिन में एक tablet या फिर दिन में दो tablet आप उसको ले सकते हैं फिर kurs जीरियान करके या आप एक product देख सकते हैं आपके जो हमदर्द की product एक यूणानी medications का एक option है तो उसके 4 या 6 जितने tablet जो आपको लेने चाहिए मिल के साथ दिन में दो बार या फिर दिन में एक बार भी आप उसको ले सकते हैं फिर आगे एक और option हम देखे तो माजून जीरियन खास करके एक product आती है तो यह जो है खास कर एक जैसे 54 प्रास होता है इस तरह से product आती है तो उसको क्या करना होता है आपको कि at least एक चमच जितना या फिर 10 ग्राम जितना आपको लेना होता है और उसको 250 ml जितने milk के अंदर जो है वो अच्छे से mix करके उसको dissolve कर देना होता है और वो अच्छे से जब dissolve हो जाता है उसके अंदर गुल जाता है तो वो आपको दिन में बीना होता है कि जिससे आपको बहुत ज़्यादा benefits होते हैं धात रोक के अंदर फिर दूसरा option हम देखें क्वर्स जिरियान का यहाँ पर option है कि 4 से लिकर 6 tablet आप लेते हैं milk के साथ यूज़ करते हैं गोकसूरा का option रहता है हिमाल्या का कि ये एक या दो tablet patient ले सकता है और दिन में दो बार भी आप उसको ले सकते हैं ये माल्या confido tablet भी आप ले सकते हैं तो उसका भी dose रहता है एक या तो tablet कि यहाँ पर आप देख सकता है कि यह जो medication है वो nocturnal emissions में लेगी जो अपना दोसका जो problem होता है फिर यहाँ पर लिखा आप देख सकते हैं कि spermatoria का जो problem है या फिर premature ejaculation का problem है तो सभी problems को ये confido tablet जो वो ठीक करता है और उसके कोई sad effects भी नहीं होते हैं आपको तो काफी safe and effective medications अभीत होता है फिर चरक फार्मा का आप यहाँ पर एक प्रोड़क्स देख सकते हैं एडिस होा करके तो ये जो है वो एक या दू क्यापस ली जाती है दिन में दो बार आप ले सकते हैं खाना काने के बाद आप ले सकते हैं बाइदनात का भी यहाँ पे एक product देख सकते हैं, कि बाइदनात का मुसली पाक है और उसकी सुक्रमात्रों का वट्टी भी आप देख सकते हैं, तो वो भी patient ले सकते हैं, कि अगर आप इस type के product जो आपको suit हो रही हैं, पतनजली के हम बात करते हैं, पतनजली का भी एक मुसली पाक करके product available है और सिला जो तरह सायन वटी है तो जो मुसली पाक है वो जैसे हम 54 प्रास काते है ऐसे भी आप ले सकते हैं फिर milk के साथ उसको mix करके भी आप उसको ले सकते हैं और यह जो tablet साथी है वो दो tablet सूब और दो tablet रात में जो आप ले सकते हैं milk के साथ जिसके आपको काफी ज़्यादा benefits होते हैं और जो दात रोक का जो problem है वो solve हो जाता है फिर तो homeopathy में यहाँ पर प्राड़क्ट देख रहे है sterlin M करके यह drops देख रहे हैं तो यह drops आपको किस तरह से लेने हैं मैं आपको समझाता हो कि आपको 10 या 15 drops लेने हैं एक cup जितने पानी में और वो पानी को थोड़ा सा गुन-गुना करना है और वो गुन-गना पानी के अंदर आपको यह drops डाल के जो है वो पीना होता है दिन में 2 या 3 बार जो है जिससे भी आपको यह दात रोग में काफी आसरदार साबित हो सकता है फिर लबूप कबीर करके आप एक product देख सकते हैं तो यह भी एक युनानी मेडिसिंस में काफी अच्छा option बनता है तो यह जो आपको 5 या 10 ग्रम जितना milk के अंदर mix करके लिए ना होता है कि एक ग्लास जितना milk लेते हैं और यह 5 या 10 ग्रम जितना यह लबूप कबीर पाक लेते हैं तो उसको mix करके अच्छे से पीना होता है फिर माजुन सुपारी पाक भी आप उसी तरह से सेम ले सकते कि जैसे आप लबूप कबीर यूस करते हैं फिर दूसरी कुछ options बताओ में आपको तो जो supplements के अंदर 40 से और M करके आप एक टाबलेट आदी है यह सके अंदर L-Carnitin रहता है Co-Enzyme Q-Tense रहते है Zinc रहता है, Lycopene रहता है और extra-exanthines उसके अदर present होता है तो यह tablet आपको एक लेनी होती है रात में सोने से पहले अच्छे से खाना खाने के बाद तो यह सभी अलग-अलग options रहते हैं जिससे आपका दात रोग जो हो ठीक हो जाता है फिर सुप्राडीन का भी option रहते हैं कि अगर आपको 400 रेम से फरक नहीं पढ़ रहा तो आप सुप्राडीन भी ले सकते हैं या फिर अज़र supplements के तौरवे आप उनको डेली खा सकते हैं तो यह अलग-अलग options हो गए दात रोग को ठीक करने के लिए हैं तो यह पर एक important बात यह है कि जब आपको यह problem होता है तो आप कोई भी एक choose कर सकते है कि चाहे आप Ayurvedic medications ले रहे जैसे मैंने आपको Himalya की medications बताई वो patient ले सकता है या फिर Yuna नहीं ले सकते हैं या अप homeopathic में ले सकते हैं या फिर साथ में combination में आप यह supplements वगरा भी खा सकते हैं और दियान यह रखना है तो कि आपको lifestyle modification करना बहुत जरी होता है कि आप दवाई तो ले रहे पर साथ में आप lifestyle change नहीं कर रहे हैं तो वो दवाई की असरज़े बहुत जल्द आपको नहीं होती हैं तो यह सभी options आपके लिए रहते हैं दात रोग को ठीक करने के लिए तो ऐसे ही detail में सिखना है बहुत सारी दवाईों के बारे में बीमारियों के बारे में तो आप medicine course को जोइन कर सकते हैं Pharma Rocks के अब उपर तो यह course को जोइन करने के लिए आप हमें mobile application हमारी download कर सकते हैं फिर हमें WhatsApp कर सकते हैं Link आपको description box के अंदर मिल जाएगी So good luck and all the best